निया शर्मा आने जा रही है बिग बॉस सीजन 18 में जी हाँ निया टेलविजन रस्टी की बहुत ही बोल्ड और खुबसरा दगारा रही है अपने एक्टिंग के दम पर और अपनी बोल्लेस के दम पर जो रोने आज पहे चांद हाँ सिल्की है वो इंडस्टी की कुईन मानी जाती है और उनकी इदमदार पस्टेलिटी बिग बॉस सी घर में खूब चाने वाली है देखा जाए तो निया शर्मा के वारे में बहुत सारी चीज़े अब जानना चाहते हैं जब से उनके बिग बॉस में आने की खबर कंफर्म हुई है तब से बहुत सारी चीज़े उनस रहर्मोस्ट निया शर्मा सिंगल है लेकिन उससे पहले कुशल टंडन जिनके साथ 1000 में मेरी बहना शोग कर चुकी है निया उनहें डेट कर चुकी है बहुत ही कम समय के लिए इन दुनों ने एक दूसरे को डेट किया था और उससे पहले वरुन नाम के भी एक्टर को निया दोनों के साथ ही निया शर्मा की बहुत ही गहरी दोस्ती रही और उनकी वाइजके साथ भी दूसाल हम बात करें हैं या या रवी दूबे और अर्जुन बिजलानी और रवी दूवे निया शर्मा के बहुत ही पुराने दोस्त है अर्जुन और निया तो एक ही बिल्डिंग में भी रहते हैं एक दूसरे के पडोसी है वही रवी दूबे के साथ एक सीरीज कर चुकी है निया शर्मा निया ने जिस सीरीज में अपने bold hot scenes भी दिये थे kissing scenes भी दिये थे रवी दूबे के साथ लेकिन इस बास से जब रवी और उनकी वाइफ सरगुन को ही कोई problem नहीं थी तो लोगों ने इस बात पर इतराज जरू ठाना शुरू कर दिया कि भाई टेलिविजिन एक्टर ऐसे कैसे कर सकते हैं और निया तो वैसे भी इन सब चीजों के लिए बदनाम हमेशा से रही यह जादा ही bold है लेकिन दूसरी और अरजुन बिजलाने के साथ तो क्या उनकी वाईफ नेहा स्वामी विजलाने के साथ भी निया की बहुत अच्छी दोस्ती है लेकिन उसके बावजुद भी लोगों ने कहा कि अरजुन पर डोरे डालती है निया याई कि उनकी उपर रिज्वाम खूब लगे उनकी दोस्ती को भी गलत नजरीय से देखा गया लेकिन कभी भी निया ने कै yıl रवी और अर्जुन के साथ अपनी दोस्ती तोड़ी बिलको नहीं और नाहीर रवी और अर्जन ने आज भी इंके साथ close है और उनकी बहुत ही खास दोस्त है निया शर्मा लेकिन हर को ये ज़रूर जाना चाहता है अब फिलहाल तो निया सिंगल है लेकिन इसे पहले किसे एक्चल में वो डेट कर चुकी हैं यारा सालों के बीच इसकी जानकारी किसी को भी नहीं आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे हमें कामेंट सेक्षिंट में जरूर लिक कर बताएगा वीडियो को लाइक से चानल को सब्सक्राइब के बिलकुल भीना चाहें